शुमा कर्ष्य नेतारं बेतारं कर्म भूबतां या आरंगिश्र अत्वाना वंदे अगुन रप्रे पंच पर्वेश्थी भगवान की जै संत शुरुमनी आचार विद्या सांगर्थी महराज की जै पिछली पार्षाला में अवधि ज्यान और मनप परिये ज्यान की चर्चा हुई थी अवधि ज्यान दो प्रकार का तत्वार सूत्रकार ने बताया भाव प्रत्य और गोर प्रत्य या छयुक्षिम निमित्त और मनप्रिय ग्यान की दो प्रकार का बताया रुजुमती और विपुनमती पिछली पाट साला में ये भी चर्चा हो गई थी कि रुजुमती से विपुनमती में विशुद्धी जागा होती है रुजुमती वाले जीव उससे गिर भी जाते हैं लेकिन बिपुल्मातिवान मनपपरिय ग्यानी जीब जो होएं तो होते हैं, उन तो तरवंबुक्षगावी ही होते हैं। आज हम शुरू कर रहे हैं आचारे का अगला सूत्र के मनपपरिय ग्यान और अबदी ग्यान में क्या विशेष्टा या अंतर है। उसको इस सूत्र में अब देखें। सामने बोड़ पे नीचे वाना सूत्र वो ही लिखा हुआ है। उसको धहन से देखें और अपनी पुस्तक में भी देखें। फिर बोले। इस सूत्र में आचारी ने अबदि ग्यान और मनप परिये ग्यान में विशेष्ता बताई है अपेक्षाएं चार ली है सूत्र वड़ाइस पस्त हैं विशुद्धी, छेत्र, स्वामी और विशय की अपेक्षा अबदि और मनप परिये ग्यान में विशेष्ता है सूत्र बहुत सरल है सामने बोल पे भी सूत्र रिखा है हमने उसे भी देख सकते हैं और आपके पास अपनी किताब भी है उसमें भी देख ले अबदी और मनपरिय ज्यान में अंतर किसकी सब इक्षा से देखना है विशुद्धी, छेत्र, स्वामी और विशे क्या समझे विशुद्धी, अबदी ज्यान से मनपरिय ज्यान में विशुद्धी ज्यादा है क्षेत्र, अबदी ज्यान का क्षेत्र बहुत है मनपरिय ज्यान का क्षेत्र मात्र 45 लाख योजन है अबदिज्ञान तो पूरे लोग को जानता है, उसका छित्र बहुत विस्तिता है स्वामी, स्वामी अबदिज्ञान के जाना है, अबदिज्ञानी तो चारों गतियों में पाही जाते हैं नार्की भी, त्रेंच भी, मनुश भी और देउ भी लेकिन जो मनपड़िय ग्यानी हैं, उदे तो बहुत कम, मनश परियाई में ही कुछ है रिदिधारी नुरी महाराज होते हैं, उनको भी मनपड़िय ग्यान होता है इसलिए अगर देखा जाए स्वामी की अपेक्षा, अबदी ज्ञान के स्वामी बहुत है, मनद परिये ज्ञान के स्वामी बहुत कम. विशे, अबदी ज्ञान का विशे इस्थूल है और मनद परिये ज्ञान का विशे बहुत सूख्ष्वे है. अवरी ज्यान जहां तक जानता है उसके अनंत में भाग तक मनभ परिये ज्यान जानता है आचार ने इस सूत्र ने अवरी ज्यान और मनभ परिये ज्यान में क्या अंतर है इसको बहुत अच्छे तरह स्वस्थ किया है चार अपिक्षाई लिए हैं पहली अपिक्षा द्वारा देखें सुट्र को विशुद्धी विशुद्धी की अपिक्षा अवदि ज्यान से मनपड़िय ज्यान ज्यादा विशुद्ध है क्षेत्र अवदि ज्यान का क्षेत्र ज्यादा है मनपड़िय ग्यान का क्षेत्र कम है अबड़िय ग्यान का क्षेत्र सारा लोक मनपड़िय ग्यान का क्षेत्र पैंतालीस लाख यूजन प्रमा स्वामी अबड़िय ग्यान के जैदा है चारोगती में है जीर मनपड़िय ग्यान के स्वामी बहुत कम है मात्र, रिद्धि, धरिग, बुझे महरादयों कोई मनपपरिय ग्यान होता है अन्य और किनी को नहीं और विशे की अपिक्षा अबदि ग्यान का विशे स्थूल है और मनपपरिय ग्यान का विशे उसके अनंत में भाग अत्यंत सूक्ष्म तक है इस प्रकार इन दोनों में विशेशता हमें समझनी चाहिए अब अधि ग्यान मनपपरिय ग्यान की चर्चा हो गई चारों ग्यानों की चर्चा होने के बाद अब किस ग्यान का विशे संबंद क्या है ये आचार अग्यो सूत्रों में बता रहे है देखे मत शुर्त योर निवन्धो द्रवेश्व सर्व पर्याएश्व कुल ये सुत्र सरह है मत शुर्त योह मत इज्ञान और सुर्त इज्ञान इन दोनों का निवन्धो विशे संबंध द्रवेश्व समस्त द्रव्यों में है संद्रिच्छे है असरो पर्याएश्व पर उनकी सभी पर्याएव में नहीं है फिर दिखे इपार मत शुर्त योर निवन्धो मत शुर्त योह मतिग्ञान और सुटग्ञान इन दौनों का निवंधो विशै संबबंद दरभीशू सबी दरभ्यों में है असरू परियाएशू लेकिन उनकी समस्त परियाईों में नहीं है आचारनी क्या कहा मतिग्ण और सुटग्ण किसको जानते है इनका विशय संबन्ध क्या है ये किसको जानते हैं द्रवेशु सभी द्रव्यों को जानते हैं पर उनकी समस्त परयायों को नहीं जानते उनकी कुछ परयायों को जानते हैं फिर एक बार देखें, मत शुंत योह, मत ग्यान और सुत ग्यान इन दोनों का निवंधो, विशे संबंध, द्रव्येशु, अर्थार सभी द्रव्यों में है, पर असर्व, संदी विच्छे क्या न, स्वाप उसको आ कर लिया, द्रव्येशु, असर्व पर याईशु, द्रव्येशु, सभी द्रव्यों में है, पर असर्व, पर याईशु, आमाने नहीं, पर उनकी समस्त परयायों में नहीं है, मतिग्यान और सुतिग्यान सभी द्रव्यों को जानते हैं, पर उनकी कुछ परयायों को जानते हैं, समस्त परयायों को नहीं जानते, क्या मदियास और सोज ज्यान के दोरा अमुनित दर्वे को जाना जाता है? हम पहले आप से पूछते हैं, आपको छो धर्वियों का ग्यान है या नहीं, आप काल धर्विय को जानते हैं या नहीं, धर्म धर्विय को जानते हैं या नहीं, अधर्म धर्विय को जानते हैं या नहीं, जानते हैं अजाम धरमे कहा है लोग प्रमान पूरे लोग में इसका काम क्या है ठेरे हुए जीव और पुद्गलों को ठेरने में मदद करना ये कैसा है ये अजीव है इसमें गुपरस दंदिश पर्श है नहीं है कितने प्रदेशी है असंख्यात प्रदेशी अरे आपने अजाम धरमे को कैसे जान लिया हमने जाना कैसे शास्त्र के आधार से चाहिए हमने देखा ना हो पर शास्त्र के आधार से जाना शास्त्र में जो लिखा है सरवगी की बानी है इसलिए हमारा जानना बिर्कुल सही है इसी दिए उमाश्वावी महाराई ने सूत्र बनाया कि मतिज्ञान और सुतिज्ञान का विशे संबंद सभी द्रव्यों में तो है अर्थाक मतिज्ञान शुतिज्ञान छो द्रव्यों को जानते हैं लेकिन उनकी सवस्त परियायों को नहीं जानते क्यों? कि उनकी परियाएं मति-शुतियान का विशे नहीं है। मतिजान और सुतियान का विशे नहीं है। कुछ-कुछ परियान हैं। इससे हम क्या आपू है। मैं अपने बतिज्ञान, सुतिज्ञान के द्वारा आपको जान रहा हूं। तो आपकी वर्तमान परयाय को जान रहा हूँ या भूतर वबिशत सभी परयाय को जान रहा हूँ सिर्फ आपकी अभी वर्तमान परयाय को जान रहा हूँ इसलिए मतिक जान और शुतिक जान मां तो वर्तमान कुछ परयाय को जानते हैं मैं इस पुस्तक को जान रहा हूँ, लेकिन ये पुस्तक पहले के सुरूप में थी, आगे के सुरूप में होगी, मुझे नहीं मलूँ। क्यों? मतिग्यान और शुतिग्यान का विशे संबन्द, बस कुछ परियायों में है, समस्त परियायों में नहीं। इसरिए तो आचारी में लिखा आशारो परियाये शु, मत्य ज्यान और शूतिग्यान का विशे संबन्द ग्याध हूँ। अवधिक्यान का विशे संबन्द किंद्रवयों और पदार्थू में हैं। इसकी लिए आचारि अग्रा सुत्र लिखते हैं। रूपिश्वधे, रूपिश्वधे, गोले, रूपिश्वधे, संदिविच्छित करें तो रूपिश्वधे, अर्था अवदिक ज्यान का विशे संबंध रूपिश्व, रूपी पदार्थों में है, पहरे हमने आपको बताया था कि मतिग्यान और सुत्र ग्यान का विशे संबन्द अरूपी पदार्थों में भी है लेकर अवदिग्यान का विशे संबन्द अरूपी पदार्थों में नहीं है इसलिए आचाड़ सुत्र में लिखा रूप इशु आवद है अवदिक ज्यान का विशे संबन्द मात्र रूपी पदार्थों में है ये ज्यात हुआ अब मनप परिये ज्यान का विशे संबन्द क्या है इसके लिए आचारे ने अग्रा सुट्र लिखा है अब मनप परिये ज्यान के द्वारा जो रूपी पदार्थों जाना जाता है उसके अनन्त भागे अनन्त में भाग में मनप परिये ज्यान का विशे संबन्द है अर्था अबदिक ज्यान रूपी पदार्थ को जानता है लेकन इस्थूल को जानता है और मनप परिये ज्यान उसके अनन्त में भाग तक जानता है इसलिए आचार में तत लगाया शुरूर तत माने अभुदिज्ञान के द्वारा जाने गए पदार्थ के अनन्त भागे अनन्त में भाग में मनपरिय ज्ञान का विशे संबंद है ताप पर क्या निकला कि जहां तक अभुदिज्ञान जानता है उसके अनन्त में भाग में अनन्त में भाग तक मनपरिय ज्ञान विशे संबंद रखता है अर्थात उसके अनन्त में भाग को भी मनपरिय ज्ञान जानता है इससे सिद्धिय हुआ अभुदि ज्ञान का विशे संबंद स्थूल है मनत परिय ग्यान का विश्य सम्मन अबरिभ ज्यान की अपेक्षा बहुत सूश में है अबरिय ग्यान और मनत परिय ग्यान में सभी बढ़ाद एक साथ लगते हैं यह तो तो जादने के लिए पुरी जल्ख में करना पदता है वस्तु का अपने आप जलगना सिर्फ केवल ग्यान में होता है। हमारे मत्य उर्षुत ग्यान है पर हम जब लगाते हैं तो वे ग्यान लगते हैं। उसी तरह अवुद्यों मनपरे ग्यान इन में सारे पलात जलगते नहीं। इनके ज्यानी जो होते हैं मनश या मुनि महराज वे यदि किसी वस्तु को जाने की और अग्रसर होते हैं तब वे वस्तु ग्यान में आते हैं अपने आप नहीं ज़गते। अपने आप ज़गने का प्रसंग मात्र केवल ग्यान में होता है। अब प्रसंग प्राप्त केमर ग्यान का विशे संबंद कहा जाता है सर्व द्रवे परियाईश के वलश्यों बुलिए सर्व द्रवे परियाईश के वलश्यों बहुत से महामभाब जब इस सूत्र को पढ़ते हैं तो पढ़ते हैं सर्व द्रवे परियाईश के वलश्यों ये गलत हो गया हमें जोर देना है परियाईश के वलश्यों परियाईश के वलश्यों उच्छारण कैसे करेंगे क्या हुआ इसका सर्वद्रव्य समस्त द्रव्य और उनकी परियायों में केवल अग्यान का विशे संबंद है सर्वद्रव्य ठीक है और उसकी सर्वद्रव कितने है अनंतानंत उनकी परियाये भी कितनी है अनंतानंत तो अर्थ क्या लिखेंगा? केवल ज्ञान समस्त द्रव्यों को और उनकी अनंत अनंत परियायों को जानता है छड़ाला कार परें क्या लिखा? सखल द्रव्य के गुन अनंत परियाय अनंत जाने एक हिकाल प्रदग केवल भग वनता समस्त द्रव्य और उनकी अनंत परियायों को के लिए भगवान अपने आपनी आदम से एक साथ क्रम से नहीं एक साथ दिना क्रम के इस पस्त जानते हैं सूत्रक अर्थ्या बनता है समस्त द्रव्य और उनकी अनंतानंत परियायों में केवल अग्यान का विशे संबंद है अर्थात केवल अग्यान समस्त द्रव्यों को जानता है ऐसा कोई इत्रव विश्व में नहीं, संसार में नहीं, तीनों लोक में नहीं, तीनों लोकों के बाहर भी नहीं जो केवर अनंत पर आएं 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 के कि हम सर्व को परियायों के साथ भी जोड़ेंगे और हमने ये कहा कि समस्तो परियायों को केवलग्यान जानता है तो मैं एक बात पूछना चाहूंगा क्या किसी भी दर्वी की प्रथम परियाय केवलग्यान के द्वारा जानी जाती है क्या किसी वे दरव की परियायव को कीवल अग्यान जानता है क्या इसका मतलब ना प्रतम को जानता है ना अंतिम को जानता है तो समस्त परयाय का मतलब जब होता जब प्रथम को भी जानते और अन्त को भी जानते लेकिन प्रथम और अन्त परयाय होती नहीं, इसलिए समस्त परयाय हम नहीं कह सकते हैं। केवर ज्यान का विशे सम्मन्द और अच्छी तरह कहना हो तो हम भूत इस पस्ति इस तरह कह सकते हैं जरा ज्यान देना, केवर ज्यान समस्त द्रवियों की वर्थमान समस्त परयायों को और भूत और भविशत काल की अन्ता नंत परयायों को एक साथ जानता है। किसी भी द्रव की वर्तमान परियाय के व्रग्यान के बारा जानी जाएगी लेकिन भूतकार की पहरी परियाय है यह नहीं तो जानी कैसे जाएगी इसलिए हमने का अनंतानंत और भविश्यतकार की अंतिम परियाय होती नहीं इसलिए अन्तिम परियाय ना होने के कारण भविश्यतकार की अनंतानंत परियायों को केवलग्यान जानते है जानने वाला कौन है जानने वाला है जीव केवलग्यान नहीं अगए जीव केवलग्यान के द्वारा समस्त रभ्यों को और उनकी वर्तमान समस्त परियायों को और भॵ्वुत और भविश्यतकार की अन्तानंत परियायों को एक साथ जानता है पुरी जीव सिद्ध रोगया तो उसकी वो अंतिम परयाय होगई तो केवल का उसका जावत रहा है यानी आपका ये प्रिश्ण हमारी उस बात के उपर हुआ कि केवल ज्यान किसी भी दर्विकी अंतिम परयाय को नहीं जामता सूचें आप सूचें क्या सिद्ध परयाय अंतिम परयाय है क्या सिद्ध परयाय में अब परनमन नहीं हो रहा जीव अशुद्ध था शुद्ध हो गया पहले उसका परनमन अशुद्ध था अब शुद्ध है परनमन तो आज भी है जितने सिद्ध भगवान हैं वो शुद्ध जीम द्रव्य हैं क्या उनमें उत्पात वैद्ध हो भी नहीं मानोगे उनमें परणमन नहीं माना जाएगा शुद्ध दुर्वी में भी प्रति समय परणमन होता है और सिद्ध भगवान में भी प्रति समय परणमन होई रहा है इसलिए पर्याएं बराबर हो रही है जील किसी भी अवस्था में हो चाहे जगू दवस्था में चाहे सिद्ध अवस्था में परिणमद प्रति समय होगा और उसकी परियाएं नई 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 बनती रहेगी किसी भी द्रवी की अंतिम परियाएं आती होती ही नहीं हमने किसी कावज को जला दिया, राख बना दिया, राख बनके पानी में डल दिया तो क्या हमने उसका अस्तित्ट नस्त कर दिया, नहीं एक भी दर्वे का अस्तित नस्त नहीं हो सकता, क्यों? सत्ध्रव्यलक्षण, दर्वी का लक्षण है सत्, सत्माने एक्जिस्टेंस, विज्ञान क्या कहता है? कोई द्रवे नस्ट नहीं किया जा सकता, उसकी परियाए बदली जा सकते हैं हमने काज़ को जलाया तो राख बना दी, तो राख उसकी परियाए है हमने पानी मडाल दिया, परियाए तो उसकी रहेगी नस्ट नहीं होगी इसलिए शिद्ध भगवान में भी पृति समय परणमर और उसकी नई नई परियाएं बरावर हो रहे हैं शिद्ध भगवान को परण सुद्ध हो गए तेरो परणमर किसी रूप में ना आगा है क्या शुद्ध द्रव में परणमर नहीं होता अगर ऐसा मानेंगी तो धर्म द्रवे, अधर्म द्रवे, काद्रवे और आकाश द्रवे ये तो हमेशा शुद्ध रहते इनमें तो कभी अशुद्ध आती नहीं फिर इनमें उत्पार वे ध्रोबे कैसे माने जाएगा और द्रवि किसे कहते हैं जिसमें उत्पार गय और द्रवि सदेग होता हो तो ऐसा नहीं प्रतेग द्रवि में एक अगुरलगु नाम का गुण होता है जितने शुद्र द्रवि होते हैं उनमें जो अगुरलगु नाम का गुण पाया जाता है उसमें शट्गुली हाल विर्दिनों परणमत दिरंतर होता रहता है और उस गुल के परणमन के कारण द्रभी में परणमन होता है और द्रभी में प्रति समय नहीं नहीं परियाएं बंती रहती है तो प्रति शुद्ध द्रभी अगर कोई ये पूछे ना धर्म द्रव्य अधर्म द्रव्य में क्या परणमन इनकी परियाये शुद्ध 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 ही रहती हैं। धर्म द्रव्य अधर्म द्रव्य अधर्म द्रव्य में पाया जाता है। युद्ध शुद्ध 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 शुद् इसमें नी बजाए छोती के बड़ी की मत्रा हो गए तो एका दीनी नहीं बाज्यानी नहीं कैसे बुलेंगे एका दीनी दी पर जो लगाना है एका दीन भाज्यान युगपदे कस्मिना चतुरुभ्यव ठीक हो गया उचारण में ध्यान रखिये मैं खुद देखता हूँ इस सूत्र को पढ़ने वाले बहुत अशुदी बोल लेते हैं अशुदी नाप इस सूत्र को संदी विच्छे से समझते हैं एक आदीन भाज्यान युगपदे कस्मिना चतुरुभ्यव इसका संदी विच्छे हुआ एक आदीन भाज्यान युगपदे कस्मिना चतुरुभ्यव ध्यान से रेखना युगपदे कस्मिना चतुरुभ्यव अब इसका से देखें एक आदीन एक को आदी लेकर भाज्यान भिभाजन करने पर युगपद एक साथ एक अस्मिन एक जीव के आ माने तक चतुरुभ्यव माने चार ग्यान अथाथ एक को आदी लेकर भिभाजन करने पर एक साथ एक जीव में चार ग्यान तक हो सकते हैं फिर एक बार देखे ज़रा एक आदीन एक को आदी लेकर अथा कम से कम एक ज्यान पर भाज्याई विभाजन करने पर युपद एक साथ एक कश्मिन एक जीव में चतुरुभ्यव चार ग्यान तक होते हैं अथा एक ज्यान हो के बर ग्यान दो हो तो मत्य शुर्ट तीन हो तो मत्य शुर्ट अवधी या मत्य शुर्ट मनब परिये चार हो तो मत्य शुर्ट अवधी और मनब परिये एक बाक्षुर देख लें एक को आदि लेकर विभादन करने पर एक साथ एक जीव में चार ज्यान तक होते हैं सामाने से प्रक्तिक बारवे गुरुस्थान तक के जीव में मत्य ज्यान और शुत्य ज्यान तो पाये ही जाते हैं जिनमें अबदि ज्यान होता है उनके मत्य शुत्य अबदि तीन ज्यान जिनके मनपरिय ग्यान होता है उनके मतिशुत और मनपरिय या मतिशुत अवदि और मनपरिय ये चार ग्यान और जो केवल ग्यान ये अरंत वगवान होते हैं उनके तो मात एक ग्यान पाया जाता है केवल ग्यान इसलिए कम से कम जीव में कितने ग्यान, एक ग्यान, केविलत ग्यान, अधिक से अधिक चार ग्यान, मत्य शुर्ट अवदि और मनप परिये मत्य ग्यान, शुर्ट ग्यान, अवदि ग्यान और मनप परिये ग्यान, ये ग्याना वरणी कर्म के छेप्षम से होते है लेकिन जब ज्यानावरणी कर्म का ख्षय हो गया तब ये चारों ज्यानों का ख्षय उप्षय कैसे रहेगा नहीं रह पाएगा और जब ज्यानावरणी कर्म का ख्षय उप्षय नहीं है तो अपर ख्षय उप्षय में ग्यान भी कैसे रह सकते हैं इसलिए जब ज्यानावर्णी करम के क्षय होने से केवरग्यान होता है तो उसके च्षयुक्षम से होने वाले ये चारग्यान स्वयमेव समाप्त हो जाते हैं इसलिए केवरग्यान अकेला एक मात्र रहता है उसके साथ चारग्यान उसमें समाहित नहीं होते वे चारग्यान सम प्रविश्टी में पाया जाता है। इस प्रकार हमने आज समस्त ग्यानों का विशे संबंद देखा। मति ग्यान, सुति ग्यान का विशे संबंद सभी द्रभ्यों में और उसकी कुछ परियायों में है। अब्दि ग्यान का विशे संबंद मात्र गूपी द्रभ्यों में है। मनप परे ग्यान का विशे संबंद अब्दि ग्यान के अनंत में भाग तक है। समस्त द्रभ्य और उनकी अनंतानंत परे आयों में देवल ग्यान का विशे संबंद है। और अंत में आचारी का ये सूत्र के हमने आज पढ़ लिया कि एक साथ एक जीव में अधिक से अधिक चार ज्यान मतिशुद अवरी मरप परिये या केवर ज्यान अखेला हो सकता है आज आपका समय हुआ जै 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 जै